दोस्तों, जैसे कि आप सभी अवेयर हो, NABARD में ऑफिस अटेंडेंट की वैकेंसीज आई है और इनके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है। अगर आप एलिजिबल है तो इनका एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे जो आपका syllabus है, ये एक न्यू syllabus है, इसको आप यानी इन शॉर्ट टाइम, जिसका एग्जाम है ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर 2024 को इसका एग्जाम है, in short time short duration में आप इसके एग्जाम की प्रिपरेशन कैसे करें, कैसे आप इसका syllabus कंप्लीट करें और कैसे आप ये जॉब ले सकते हो। अगर आप मेहनत करते हो तो आपकी जो मेहनत है, आपका जो हार्ड वर्क है, आपका जो स्मार्ट वर्क है, वो सही डायरेक्शन में होना चाहिए। देखो, पढ़ने वाला तो बारह घंटे भी पढ़ता है, लेकिन वो कहीं ना कहीं syllabus को नहीं पढ़ता है, वो कुछ ऐसी एक्स्ट्रा चीज़ पढ़ लेता है जिसका, जिससे रिलेटेड syllabus है ही नहीं, तो वो बोलता है बारह घंटे पढ़ा है तो वो नहीं हो पाता है, सिलेक्शन नहीं हो पाता है। लेकिन कुछ स्टूडेंट डेली तीन घंटे पढ़ के भी सिलेक्शन पा जाते हैं, क्योंकि वो राइट डायरेक्शन में पढ़ते हैं। जो syllabus की डिमांड है वही एक सही डायरेक्शन है और उसी डायरेक्शन में आपको पढ़ना है। तो ये वीडियो का पर्पज यही है। इसमें पहले हम एग्जाम पैटर्न के बारे में बात करेंगे, syllabus के बारे में बात करेंगे, मॉक टेस्ट के बारे में बात करेंगे और related to the paid notes के बारे में बात करेंगे। आपको सभी चीज़ें अच्छे से समझाएंगे। पहले वीडियो को अच्छे से समझना कि मैं अपनी स्टडी किस प्लान के अकॉर्डिंग करूं, कौन सा सब्जेक्ट अच्छे से कवर करूं, किस सब्जेक्ट की मैं यहाँ पे बुक पढ़ सकता हूँ, कौन सा सब्जेक्ट यहाँ पे हार्ड वर्किंग, कौन सा सब्जेक्ट माइंड के प्रिपरेशन से होगा और कौन सा सब्जेक्ट रट्टाफिकेशन से होगा। देखो, जैसे कि आप सभी को पता है, ऑफिस अटेंडेंट की जो एग्जाम है उसका ऑनलाइन एग्जाम ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को होने वाला है। ठीक है, आने वाले महीने में ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर, यानी कि अभी आपके पास करीबन करीबन जो है यहाँ पे एक महीना और यहाँ पे आपके अठारह, अठारह उन्नीस दिन बचे हुए हैं। ठीक है, सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें, आपका एग्जाम होगा एक एलपीटी होगा, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। ये कोई मतलब कि कोई बड़ा एग्जाम नहीं है। कुछ स्टूडेंट इस एग्जाम से घ-, मतलब घबरा जाते हैं कि लैंग्वेज इंग्लिश में बुलवाएंगे, हिंदी में बुलवाएंगे, ऐसा कोई बड़ा एग्जाम नहीं। जिस स्टेट से आप अपना एग्जाम कवर करोगे, सपोज करो उड़िया से आपने एग्जाम दिया और उड़िया लैंग्वेज में ही आपने एग्जाम पास किया, तो आपसे वहाँ पे उड़िया के बारे में पूछेंगे, ना कि इंग्लिश हिंदी के बारे में पूछेंगे। उसके बाद डीवी होगा, उसके बाद ये मेडिकल आपका लिया जाएगा। ठीक है, एग्जाम में टोटल वन ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे। पहले जो एग्जाम का पैटर्न था उसमें मेन भी होता था, प्री भी होता था, मतलब बहुत लफड़ा था। अभी यहाँ पे इन्होंने सिंपल किया बिल्कुल, ये एक एग्जाम होगा, उसके बाद एलपीटी होगा। एक सौ बीस मार्क्स का एग्जाम होगा, एक क्वेश्चन एक नंबर को कैरी करेगा। पूरा करने के लिए आपको नाइन्टी मिनट्स का टाइम दिया जाएगा। ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषा में आपके क्वेश्चन होंगे और यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग जो है one by fourth negative marking है। हिंदी इंग्लिश मैंने इसलिए बोला एक कॉमन लैंग्वेज है। बाकी यहाँ पे अगर आप सपोज करो तमिलनाडु से हो, तमिलनाडु में हिंदी लैंग्वेज आएगी, इंग्लिश लैंग्वेज आएगी और जो भी तमिल तेलुगु चलती है वो लैंग्वेज आएगी। वेस्ट बंगाल से हो, बंगाली में जो भी लैंग्वेज चलती है वो लैंग्वेज आएगी। यानी कि जहां पर हिंदी एप्लीकेबल है देखो इंग्लिश एक लैंग्वेज कॉमन रहेगी एग्जाम में, वो ऑल ओवर इंडिया सभी स्टेट में इंग्लिश लैंग्वेज का जो है आपके क्वेश्चन आने ही आने हैं, सभी क्वेश्चन जो है इंग्लिश में आने हैं, 120 क्वेश्चन। उसके बाद जो आपके स्टेट की मेन कॉमन लैंग्वेज है, जैसे यूपी, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली और इन सभी स्टेट की, बिहार, इन सभी स्टेट की जो है हिंदी कॉमन लैंग्वेज है, तो इनका पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में लिखा जाएगा, ठीक है। बाकी अगर बंगाली से हो, उड़िया से हो, तो उनको हिंदी हटा के वो बंगाली लैंग्वेज में लिखा जाएगा, इंग्लिश और बंगाली लैंग्वेज, इस तरह आपका पेपर होगा, ठीक है। समझ में आई ये बात है। अब इसमें पहला जो syllabus है वो रीजनिंग का है, जिसमें कि 30 नंबर का एग्जाम है। देखो अगर मैं आपको यहाँ पे बुक बताऊं, बुक भी अगर आप खरीदो खरीदो मोटा मोटा 1500 रुपए की बुक है, और उसमें भी पढ़ने में हवा टाइट हो जाती है भाई, क्योंकि बुक पढ़ के कभी भी syllabus कवर नहीं किया जाता। बुक पढ़ के syllabus कवर किया जाता तो आज आजकल सभी स्टूडेंट जो है नॉर्मली बुक लाते और बच्चे जो है पढ़ के एग्जाम पास करके अपना जो है जॉब ले लेते। नहीं, आपको यहाँ पे syllabus कवर करना है तो अच्छे से पढ़ना भी है। बुक सिर्फ यहाँ पे General Awareness की पढ़ी जाएगी, बाकी किसी की बुक्स नहीं पढ़ी जाएगी, वो मैं बता रहा हूँ कैसे, ठीक है। देखो रीजनिंग जो है माइंड का गेम है, रीजनिंग और मैथ को पकड़ लेते हैं हम। रीजनिंग और Numerical Ability के यहाँ पे 60 क्वेश्चन मिला लो, और जिसका मैथ स्ट्रोंग है उसकी रीजनिंग भी स्ट्रोंग रहेगी, और इन दोनों को अच्छे से आप प्रैक्टिस कर सकते हो घर में। आप हंसते खेलते गाना सुनते जो है ये सभी काम करते हुए प्रैक्टिस कर सकते हो। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं पहले से ही प्राइवेट जॉब कर रहे हैं, वो सोचेंगे कि हमें ये टाइम कैसे मिलेगा। देखो भाई ये दो तो आपको कवर करनी पड़ेगी, इनमें दोनों में ये, ये दो चीज़ है ना, रीजनिंग और मैथ, Numerical Ability, ये स्कोर बूस्टर सब्जेक्ट है, ये तो आपको कवर करना पड़ेगा। इसमें से अगर 60 में से 50 नंबर आए जब ही भला हो सकता है आपका, वरना कोई भला नहीं कर सकता, क्योंकि भाई इनमें ही फार्मूले लगते हैं, इनमें ही तरक वाइज यहाँ पे जो है वर्बल नॉन वर्बल रीजनिंग आएगी, यहाँ पे जो है प्रॉब्लम्स ऑफ एज आएंगे, mensuration two D and three D आएगी, ठीक है, डी आई आएंगे, Numerical, Numerical Ability में बहुत सारी चीजें हैं आने को तो, ठीक है, इनमें आपको कवर करना पड़ेगा, ठीक है। ये माइंड का गेम है, फार्मूले से निकलता है, ये नहीं कि आपने सिर्फ याद किया और वही क्वेश्चन है और उसका आंसर ए है बी है तो आपने वही चीज कर ली, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। अब दूसरी बात आती है इंग्लिश। इंग्लिश के 30 क्वेश्चन है, रट्टाफिकेशन वाला सीन नहीं है, इंग्लिश के थोड़े फार्मूले समझने हैं, सेंटेंस समझने हैं, फिलिंग इन द एरर समझनी है, ऐसे मतलब ये नहीं कि आपको बहुत सारा पढ़ना है, लिमिटेड पढ़ना है, ज्यादा नहीं। मैंने लिमिटेड शॉर्ट में अपने हैंड रिटन शॉर्ट रखे हैं, लिमिटेड 20 30 40 पेज के। अगर आप वो चीज कवर करोगे, अगर आप पहले से स्टडी कर रहे हो, वे नोट्स आप थोड़े एडवांस मिलेंगे। अगर आप पहले से स्टडी कर रहे हो तो जब भी आपको बेनिफिट होगा। नोट्स कैसे लेने हैं मैं आपको बता दे रहा हूँ। इस नंबर पे triple nine.
zero nine three four three four seven पे हाई का मैसेज भेजना है और आपको जो है वहाँ पे बता दिया जाएगा। नोट्स की फीस सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ है, आपको पूरा समझा दिया जाएगा किस टाइप के नोट्स मिलेंगे, आपको जीमेल ड्राइव पे नोट्स मिलेंगे, आप डाउनलोड भी कर सकते हो, ठीक है। चलो ये हुई अब अलग बात है, ठीक है। अब इंग्लिश में जो मैंने कुछ पीडीएफ्स रखी है वो आपके रेफरेंस के लिए बुक भी रखी है, जो आप बुक्स बाहर से खरीदोगे पाँच सौ चार सौ रुपये की, वो मैंने रेफरेंस के लिए एक बुक रखी है। बाकी वहाँ पे कुछ नोट्स दिए, कुछ प्रैक्टिस टेस्ट भी दिए, मॉक टेस्ट अभी आए नहीं, मॉक टेस्ट भी हम प्रोवाइड करेंगे, वो मॉक टेस्ट हम बाद में प्रोवाइड करेंगे, यानी नवंबर स्टार्टिंग में हम मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। अब General Awareness में मैंने करंट अफेयर्स भी रखी है, ठीक है। दस हजार क्वेश्चन, दस हजार क्वेश्चन वे है और तीन हजार, एक तो दस हजार क्वेश्चन है हिंदी में, एक है दस, तीन हजार क्वेश्चन। ये ऐसे क्वेश्चन है जो पिछले पंद्रह बीस सालों से लगातार क्वेश्चन पेपर में आ रहे हैं और जो सबसे अच्छे क्वेश्चन है, ये आप पढ़ लोगे तो कहीं ना कहीं जी के आपकी कवर हो जाएगी। और करंट अफेयर की बात करूं, एक पीडीएफ है करंट अफेयर में, ज़्यादा बड़ी पीडीएफ नहीं है, मार्च से लेके अगस्त तक की सारी न्यूज जो कि अच्छी करंट अफेयर है वो सभी कवर कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ आप पढ़ लोगे। देखो यार इसका तो कोई भरोसा नहीं है, ये तो आपके पढ़ने पे ही होगा, लेकिन यार ये जो मेन टॉपिक सब्जेक्ट है, यानी कि मेरा कहने का मतलब है जो सब्जेक्ट आप कवर कर सकते हो, जिनकी स्टडी आप अच्छे से कर सकते हो, जिनको आप अच्छे से स्टैंड कर सकते हो, उसमें आप अच्छा दिमाग लगाना, अच्छा काम करना, अच्छे से पढ़ना, क्योंकि ये चीज़ें आपकी कवर हो जाएगी। और स्कोर बूस्टर सब्जेक्ट है, इंग्लिश में बीस नंबर आपको लेने लेने हैं और बाकी रीजनिंग में आपको पंद्रह नंबर लेने हैं। पाँच दो सात एक आठ पिचासी नंबर अगर आपके आए तो सिलेक्शन आपका हो जाएगा। स्टूडेंट यहाँ तक भी नहीं जा पाएगा। बहुत स्टूडेंट बोलते हैं कि इससे ज़्यादा नंबर चाहिए, भाई NABARD का एग्जाम है, थोड़ा बहुत टफ रहता है, लेवल से थोड़ा टफ रहता है, ठीक है, लेवल से थोड़ा टफ रहता है, सुन लेना। तो पिचासी नंबर आपके हैं तो कहीं ना कहीं आप सेफ स्कोर में माने जाएंगे। इतना आप कर लोगे, इतना आप कर लोगे। जनरल वाले का सेफ स्कोर में बताऊं तो पचासी मार्क्स अगर आपके सेफ स्कोर में है जनरल वाले, तो इतना आप कर लोगे। अब बात आती है तुक्के लगाने की। अगर आप बीस तीस परसेंट यानी कि पंद्रह बीस क्वेश्चन में तुक्का भी लगाना चाहते हो तो आप वो कैसे लगा सकते हो। वो तुक्का देखो, मैथमेटिक्स और Numerical Ability में तुक्का मत लगाना। जो आप पहले कैलकुलेशन करना, कैलकुलेशन के बाद जो आंसर आपके ऑप्शन से मिल रहा है वही आपको सेलेक्ट करना है। तुक्का लगाना इंग्लिश वगैरह, इंग्लिश में उसमें क्या है, उसमें ऐसा है, अ-, देखो अगर आप तुक्का भी लगाओगे तो आपका लॉस भी नहीं होगा। आप सपोज करो आपके जो है क्वेश्चन छूटे, बीस क्वेश्चन छूटे, बीस में सभी के बी और बी, वैसे हम यही फॉलो करते हैं बी बी। अब जब सबके बी के बी बीस के बीस करके आओगे तो जो पांच तो ठीक निकलेंगे, पांच चौक बीस, ठीक है, और नेगेटिव मार्किंग कितनी, one by fourth negative marking है, तो जीरो नंबर आया और नॉर्मलाइजेशन भी नहीं होगा। नॉर्मलाइजेशन इसलिए नहीं होगा, NABARD के सेंटर बहुत ज़्यादा है, वन डे में ही एग्जाम क्लियर होगा आपका, ठीक है। और जहाँ पे नॉर्मलाइजेशन होता है वहाँ पे कहीं ना कहीं बेनिफिट होता है और वहीं पे ही थोड़ा बहुत लॉस होता है। यहाँ पे जब आपके नंबर ही नहीं बनेंगे, आपने देखो आपने बीस में से बीस क्वेश्चन आपने बी बी करे, पांच क्वेश्चन जो है आपके जो है सही हो गए, बाकी सभी गलत है। पाँच चौक बीस, नेगेटिव मार्किंग तो जीरो नंबर आ गई। अगर गलती से भी सात आठ क्वेश्चन आपके सही हो गए बीबी के, और ये आपके दो तीन नंबर का बेनिफिट हो जाएगा। ऐसे आपको तुक्के लगाने, ये सब चीजें हैं। जनरल का मैंने सेफ स्कोर बता दिया, 85 नंबर आपको कवर करना है, इतना करना है। और वैसे पहले जो मैंने syllabus दिया था ऑलमोस्ट सेम ही syllabus रहने वाला है, हालांकि पहले मेन भी होता था, अब की बार वो सीन नहीं है। अब बात करेंगे एलपीटी की लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट जो होगा स्टेट कंसर्न ये एग्जाम होगा, ये आपका क्वालिफाइंग नेचर का है। अगर आपने ये क्वालिफाई नहीं करा तो आप डिस्क्वालीफाई माने जाओगे। जो आपकी मेरिट लिस्ट है वो आपके सीबीटी के बेस पर मेरिट लिस्ट बनेगी, ठीक है, सीबीटी के बेस पर मेरिट लिस्ट बनेगी। तो आपको स्कोर जितना भी है उतना स्कोर अच्छा करना है। मैंने एक मिनिमम स्कोर बताया 85 आपको लेकर चलने ही चलने हैं। और आपको ये बता कौन कौन सी चीजें आपको ज्यादा कवर करनी है वो आपको कवर करना है। मैथ और रीजनिंग की जितनी भी मॉक टेस्ट लगे, एसएससी एमटीएस के, एसएससी जीडी के जितने भी मॉक टेस्ट लगे आप लगा दो। बाकी मैथ के strong mock test, practice test मैंने पहले ही नोट्स में syllabus wise according wise 21 chapter है, 21 चैप्टर के सभी practice test, even mock test, even आपकी क्लासरूम नोट्स सभी अलग अलग करके दिए हुए हैं। अगर आप वो भी पढ़ोगे, एटलीस्ट स्टूडेंट को ये तो पता चले कि चैप्टर क्या है एग्जाम में, मैं क्या पढ़ रहा हूं। अगर मैं जो पढ़ रहा हूं वो ठीक है, बुक्स पढ़ने से, बुक्स में ना चैप्टर कवर होता ना कुछ कवर होता, बस बुक्स पढ़ने से, रट्टा मारने से कभी एग्जाम कवर नहीं होगा। एलपीटी की बात कर रहे थे, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट, अगर आप जो है यूपी से हरियाणा, यूपी हरियाणा से हो, राजस्थान दिल्ली से हो, तो आपका लैंग्वेज टेस्ट होगा हिंदी और इंग्लिश, जिस, जिस लैंग्वेज में आप सेलेक्ट करोगे। हिंदी में देना चाहो हिंदी में, इंग्लिश में देना चाहो इंग्लिश में। इंग्लिश एक कॉमन लैंग्वेज है वर्ल्ड वाइड, आपका जो इंडिया में है सभी में इंग्लिश आएगी, और जहाँ पे इंग्लिश जरूरी है वहाँ पे आपसे इंग्लिश भी पूछा जाएगा। जो, जो हिंदी राज्य भाषा क्षेत्र है उनमें हिंदी पूछा जाएगा। अब बंगाली की बात करें, बंगाली में बंगाल जो बंगाली लैंग्वेज है वो उनकी मातृभाषा है तो बंगाली में पूछा जाएगा। तमिलनाडु में है, उड़िया में, ये सब ऐसे आपकी language proficiency test, it means your mother tongue जो भी है वो आपसे पूछा जाएगा। ये सभी चीजें हैं। कुछ डाउट है आपका तो आप कमेंट कर सकते हो। Thank you so much guys.